आज पढ़ते हैं स्टैंडर्ड एट ICSE की हिंदी की लेसन नंबर ट्वेल्व धरती का सुरक्षा कवच, सूचना भवन CGO complex Lodhi road, New Delhi eleven triple zero three twenty five August two thousand. यहाँ पे डेट नहीं लिखी हुई है, एड्रेस लिखा हुआ है और लेटर की शुरुआत हो रही है, प्रिय पल्लवी, सदा खुश रहो। तुम्हारा पत्र पाकर मुझे बहुत खुशी हुई। यह जानकर और भी अधिक हर्ष हुआ कि तुमने नई चीज़ें सीखने और नई बातों को जानने की ललक है। सो, यहाँ पे पल्लवी को पत्र लिखा गया है जहाँ पे ये बताया गया है कि वो बहुत ही खुश है कि वो पल्लवी की नई चीज़ों को जानने की जो एक्साइटमेंट है उनसे खुश थे। तुमने लिखा है कि तुम पत्र लिखकर अपने सवालों के जवाब मुझसे पूछा करोगी। तुमने तुमने मुझे पूछा था, यहाँ पे उनके दादाजी से पूछ रही है वो कि तुमने मुझे कहा था कि तुम किस हिसाब से मुझे पत्र के द्वारा जवाब पूछोगी, और यह तो बहुत ही अच्छी बात है और मुझे ये जानकर बहुत खुशी हुई। मेरी प्यारी पोती, मैं भी तुम्हारी जिज्ञासा भरे पत्र पढ़कर अपने बचपन के वे दिन याद कर लूँगा जब मैं तुम्हारी तरह तमाम चीज़ों के बारे में जानना चाहता था। और जब तुम्हारे पत्र मिलेंगे तब मैं भी अपनी पुरानी चीज़ें याद कर लूँगा कि मैं किस हिसाब से तुम्हारी तरह बहुत एक्साइटेड होकर बहुत सारे प्रश्न पूछता था। चलो अब तुम्हारी इस जिज्ञासा का उत्तर देता हूँ, अन्यथा तुम कहोगी लो दादाजी, दादाजी तो आप अपने बचपन के दिन याद करने लगे, नहीं तो तुम्हें लगेगा कि मैं अपने बचपन के दिनों की याद करने बैठ गया हूँ, तुम्हारे प्रश्नों का जवाब नहीं दे रहा हूँ। लेकिन एक बात तुम्हें ज़रूर बता दूँ, विज्ञान में मुझे भी बचपन से ही तुम्हारी तरह गहरी रुचि थी, इसलिए मैं वैज्ञानिक ही बना। यहाँ पे अपने दादाजी जो ऑलरेडी एक वैज्ञानिक हैं, उन्होंने बच्ची को बताते हुए बोला, उनकी पोती को बताते हुए बोला कि मुझे भी तुम्हारी तरह बचपन से ही साइंस के अंदर बहुत ज़्यादा इंटरेस्ट था। हाँ, तो तुमने अपने पत्र में लिखा है कि दादाजी यह ओजोन का कवच क्या होता है, इसे पृथ्वी का सुरक्षा कवच क्यों कहते हैं। तुम्हारे प्रश्नों का यहाँ पे जवाब देना मैं पसंद करूंगा। दादाजी सब बोलते हैं कि तुम्हारा क्वेश्चन है कि जो ओजोन कवर है वो क्या होता है और पृथ्वी का सुरक्षा कवच से क्या मतलब है, तो मैं तुम्हें एक्सप्लेन करता हूँ यहाँ पे। पल्लवी, मैं समझ गया तुम्हें अचानक ओजोन की याद क्यों आ गई है। तुमने अखबार अखबार में पढ़ा होगा कि ओजोन की परत में छेद हो रहा है, वह कमज़ोर पड़ी है, यह बड़ी चिंता का विषय है। क्यों? यहाँ पे दादाजी बोलते हैं कि मुझे अब पता पड़ गया कि तुमने मुझे ये क्वेश्चन क्यों पूछा है, क्योंकि आया दिन न्यूज़पेपर में ये चीज़ें छपती रहती है और तुम्हें जानने की एक्साइटमेंट होगी ही कि ये परत पे जो छेद हो गया है, होल हो गया है, उसका क्या मतलब है। ये जो ओजोन की लेयर है फट फट रही है और ये ग्लोबल वार्मिंग हो रहा है, इससे इन दोनों का क्या रिलेशन है। तो मैं तुम्हारे प्रश्नों पहले ही समझ गया कि तुमने मुझसे ये क्यों पूछा होगा। मेरा अनुमान ठीक है ना? और तुमने यह भी ज़रूर पता लगा लिया होगा कि सितंबर माह करीब और सिक्सटीन सितंबर का दिन विश्व ओजोन दिन के रूप में मनाया जाता है। और मैं अगर गलत नहीं हूँ तो तुमने ये भी रिसर्च कर लिया होगा कि सिक्सटीन सितंबर को विश्व ओजोन दिन मनाया जाता है। ओजोन और ओजोन के सुरक्षा कवच को समझने के लिए तुम्हें पहले वायुमंडल को समझना होगा। पहले तो एटमॉस्फेयर को समझना बहुत इंपॉर्टेंट है। पहले ओजोन लेयर के ओजोन लेयर को समझने से पहले जानती हो वायुमंडल क्या है? तुम मेरे सामने होती तो मैं शरारत से मुंह बनाकर कह देती, क्या दादाजी मैं इतना भी नहीं जानती कि पृथ्वी की चारों रजाई की तरह वायुमंडल की परत लिपटी हुई है।
मैं जानता हूँ अगर तुम सामने होती तो मुंह बनाकर बोलते थे कि मैं उतनी स्टूपिड थोड़ी ना हूँ, मुझे उतना तो पता ही है कि जो आजू बाजू हवा का जो पूरा लेयर है उसे वायुमंडल बोलते हैं, उसी में तो हम सांस लेते हैं। हाँ, तुम मुझे ऐसे बना देती हो और मुझे भी you know अफसोस होना पड़ता कि मैंने तुमसे क्या सवाल पूछ लिया। अच्छा तो यह बताओ पल्लवी कि जिस हवा में हम सांस लेते हैं उनमें कौन कौन सी गैस पाई जाती है? तो वहाँ पे वो अपनी पोती को क्वेश्चन पूछते हैं पत्र में अंदर। अरे मैं तो पूछ रहा हूँ जैसे तुम सामने बैठे हो, मैं भूल ही गया कि तुम सामने नहीं हो। जैसे जब भी मैं तुम्हारे बारे में सोचता हूँ तो तुम जैसे अपनी आंखों के सामने देखने लगता हूँ। और वो अपनी भावनाएं बताते हुए बोलते कि मैं जब भी, भी तुमसे पत्र के पत्र के ज़रिए बात करता हूँ तो मुझे लगता है तुम कहीं ना कहीं मेरे सामने हो। हाँ तो चलो मैं ही बता दूँ कि वायुमंडल में मुख्य दो गैस होती है, एक तो नाइट्रोजन और दूसरी होती है ऑक्सीजन। नाइट्रोजन 78 प्रतिशत होती है और जो ऑक्सीजन होती है वो 21 प्रतिशत होती है, और वैसे करके वो नाइट्रोजन और ऑक्सीजन की हवा में मात्रा बता रहे हैं। परंतु यह तो 99 प्रतिशत ही हुआ, तो एक परसेंट क्या होगा? तुम्हें ये क्वेश्चन हो रहा होगा। तो एक परसेंट जो बचता है वो बाकी सारे जो गैसेस है, argon, carbon dioxide, hydrogen, neon, helium, krypton, xenon, ozone, ये सारी गैस होती है। इतने बड़े और अनजाने नाम सुनकर घबरा मत जाओ। और दादा पोती को you know चेतावनी देते हुए बोलते हैं कि इतने सारे नाम सुनकर तुम्हें घबरा जाने की ज़रूरत नहीं है, हमें तो अभी बस ओजोन की बात करनी है, हम तो सिर्फ अभी खाली ओजोन के बारे में बात करेंगे। तो पल्लवी, ये जो ओजोन होता है वो हमारी पृथ्वी से करीब 15 से 40 किलोमीटर की ऊंचाई पर एक परत होता है। यहाँ पे पिक्चर्स के ऊपर बताया हुआ है कि हमारी अर्थ है उसके ऊपर का बहुत ऊपर का लेयर बताया है, 15 से 40 किलोमीटर की ऊंचाई बताई हुई है, और पूरा जो लेयर है वो वायुमंडल के आजू बाजू का एक लेयर बताया हुआ है। वायुमंडल की यह परत कहलाती है समताप मंडल या अंग्रेजी में स्ट्रेटोस्फीयर, और इसको इंग्लिश में स्ट्रेटोस्फीयर बोलते हैं, ठीक है। और ये जो परत होती है उसके अंदर जो लास्ट लेयर होती है वो ओजोन की होती है। तुम पत्र पढ़ते पढ़ते मन में पूछो कि दादाजी आप तो 15 से 40 किलोमीटर ऊंची परत की बात कर रहे हैं, उससे नीचे और ऊपर है तो मेरा जवाब है जिस वायुमंडल को तुम रजाई कह रही हो उसकी पांच परतें हैं। यहाँ पे वो अपने पोती को जब सवाल के जवाब भी दे रहे हैं तो साथ साथ में सवाल भी वो खुद खुद ही पूछ रहे हैं और बोलते हैं कि पंद्रह से चालीस फीट ऊपर की बात करो, सॉरी किलोमीटर के ऊपर की बात करो, तो उसके बीच में जो इतनी सारी रज़ाई है वो क्या? तो मैं तुम्हें सामने से बता देता हूँ कि उसके बीच में पांच रज़ाई होती है, पांच परत होती है। पृथ्वी की सतह से पंद्रह किलोमीटर ऊपर तक क्षोभ मंडल होता है, नीचे से लेके पंद्रह किलोमीटर तक पहले तो क्षोभ मंडल होता है जिसको हम लोग ट्रोपोस्फियर बोलते हैं, फिर उसके ऊपर से लेकर स्ट्रेटोस्फियर होता है जहाँ पे ओजोन गैस पाई जाती है। चालीस से अस्सी किलोमीटर तक मध्य मंडल या मेसोस्फीयर होता है। फोर्टी से एटी किलोमीटर तक मध्य मंडल होता है जिसको हम लोग मेसोस्फीयर बोलते हैं। एटी से थ्री हंड्रेड किलोमीटर के बाद जो ताप मंडल होता है उसको थर्मोस्फीयर बोलते हैं। थ्री हंड्रेड से सेवन हंड्रेड किलोमीटर तक बहिः बहिमंडल या फिर एग्जॉस्फियर बोलते हैं। सो यहाँ पे दादाजी ने अलग अलग जो लेयर है जो हम लोग एसएस में पढ़ते हैं उसके बारे में उससे रूबरू करवाया है। वहाँ तक तो हवा बहुत ही हल्की यानी विरल हो जाती है, उसके बाद असीम अंतरिक्ष है और वहाँ पे बोलते हैं कि धीरे धीरे जैसे बाहर जाते हवा पतली होती जाती है और उसके बाद गैलेक्सी और फिर हमारा यूनिवर्स की शुरुआत हो जाती है। अच्छा, अब एक बात और अच्छी तरह समझ लो, सूर्य की पृथ्वी, सूर्य से पृथ्वी की ओर जो प्रकाश आता है उसमें बड़ी तेज़ पराबैंगनी यानी अल्ट्रावायलेट किरणें भी होती है। यहाँ पे दादाजी बोलते हैं कि जो सूर्य से जो भी you know हवाएं निकलती है, जो किरणें यहाँ पे आती है, उसके अंदर अल्ट्रावायलेट रेज होती है जो हमारे लिए बहुत ही खतरनाक होती है। अगर ये सीधे पृथ्वी पर पहुँच जाती है तो जो मनुष्य है, जीव जंतु है, पेड़ पौधे है, उन्हें खतरा बढ़ सकता है। मुझे लग रहा है कि यह पढ़कर तुम अवश्य हंस दोगी कि तो ऐसा थोड़ी ना होगा दादाजी, पर एक्चुअली ये सही है कि जो अल्ट्रावायलेट रेज है अगर सीधी आएगी तो हम सबको खतरा होने के चांसेस बढ़ जाएंगे, लेकिन ये जो ओजोन लेयर है उसे स्लैंट करने का काम करता है, उसे मोड़ने का काम करता है। अगर ओजोन में ऐसे होल्स बन जाएंगे तो ये जो लाइंस है, किरणों की लाइंस है, वो सीधी अर्थ पे आनी शुरू हो जाएगी और वो थोड़ी बहुत फील होनी शुरू भी हो गई है, जैसे कि ग्लोबल वार्मिंग का होना। पिछली बार जब तुम यहाँ आई थी तो मैंने ही तुम्हें बताया था कि सुबह सुबह सूरज की धूप सेकनी चाहिए, इससे हमारे शरीर में विटामिन डी बढ़ता है और हड्डियाँ मजबूत होती है। वो बताते कि पिछली बार जब वो आई थी तो उन्होंने विटामिन डी का इंपॉर्टेंस बताया था और सनलाइट में अपने आप को सेकने की इंपॉर्टेंस उन्होंने बताया था उनकी पोटी को। अभी तुम यहाँ होती तो मुझे ज़रूर मुँह चिढ़ाती, लेकिन मेरी प्यारी पोती सुबह सुबह वायुमंडल की मोटी परतों को पार करने कर करके हमारी धरती तक जो पराबैंगनी मीन्स अल्ट्रावायलेट रेज किरणों पहुंचती है वे हल्की होती है और शरीर को लाभ देती है। बोला कि अभी तो आपने बोला कि जो अल्ट्रावायलेट रे होगी वो हमारे लिए बहुत खतरनाक है, लेकिन जब वो सुबह सुबह इतने सारे पांच परतों में से गुजरती है तो वो बहुत ही लाभदायक होती है हमारी बॉडी के लिए। सो यहाँ पे बोल रहे हैं दादाजी चक्कर में पड़ गए ना कि इतना कन्फ्यूजन, क्योंकि बहुत ही खतरनाक है और एक टाइप पर आप बोल रहे हो कि बहुत ही फ़ायदेमंद भी है। वे ही पराबैंगनी किरणें लाभदायक और वे नुकसानदायक, और वो लाभदायक भी होती है और नुकसानदायक भी होती है। जो एकदम स्ट्रांगली तेज़ी से आती है वो हमारे लिए नुकसानदायक होती है, और जो तेज़ी से जो पराबैंगनी और अल्ट्रावायलेट रेज आती है जो ओजोन की लेयर है उसे रोकती है। इसलिए ओजोन ओजोन की जो परत है उसे सुरक्षा कवच कहा जाता है। दादाजी ने इंट्रोडक्शन देते हुए ऐसे बोला। प्रचंड पराबैंगनी किरणें अगर सीधी धरती पर आ जाए तो जीव जंतु तड़प तड़प पर मर जाएंगे और पेड़ पौधे सूख जाएंगे। दादा ने ये भी बताया कि अगर ये ओजोन लेयर कल को ख़त्म हो गया तो हम लोग सब तड़प तड़प के मर जाएंगे, क्योंकि इतनी गर्मी लगेगी, इससे धरती पर जीवन नष्ट हो जाएगा। जानती हो, वैज्ञानिक कई सालों से चेतावनी दे रहे हैं कि ओजोन की परतों में छेद हो रहा है, पर यह परत कमज़ोर पड़ रही है, इसके कारण जो पराबैंगनी किरणें हैं पृथ्वी पर पड़ेगी और उससे लोगों की चमड़ी पर कैंसर हो सकता है, शरीर घर सकता है। इसीलिए वह कह रहे हैं कि इस परत को बचाओ, सुरक्षा कवच को मजबूत करो, इस परत को कमज़ोर करने वाले रसायन को रोको। रसायन पढ़कर तुम ज़रूर चौंक गई होंगी, सोचो कि आखिर ये कौन से रसायन है। यह भी मैं बता दूँ, ये रसायन है क्लोरोफ्लोरोकार्बन। सो यहाँ पे दादाजी बोलते हैं कि जो साइंटिस्ट है वो हमें कई टाइम से चेतावनी दे रहे हैं कि अगर तुमने ये इसके बारे में नहीं सोचा तो इसके, इससे जो पृथ्वी पर किरणें आएगी उससे हमें कैंसर हो सकता है, हमारा शरीर पिघल सकता है और ये सुरक्षा कवच को हम लोग को मजबूत करना होगा। इसके जो रसायन होंगे वो you know रोग उसके उनके अंदर जो रसायन है वो जिम्मेदार होंगे ओजोन लेयर को रिप्लेट करने में। तो यहाँ पे वो अपनी बेटी को क्वेश्चन करते हुए, पोती को क्वेश्चन करते पूछता है कि तुम्हें तो लगता होगा कि रसायन क्या है, तो वो यहाँ पे एक केमिकल का नाम इंट्रोड्यूस करते हैं क्लोरोफ्लोरोकार्बन। क्लोरोफ्लोरोकार्बन एसी में से, रेफ्रिजरेटर में से निकलने वाला एक गैस है जो ओजोन लेयर को फाड़ के चीर के बाहर निकल जाता है। तुम सोचो कि बाप रे इतना बड़ा नाम, चलो इनका छोटा नाम याद कर लेते हैं सी एफ सी। तो यहाँ पे उनका छोटा नाम यहाँ पे दादाजी ने प्रेजेंट किया है, दैट इज़ सी एफ सी. इनके अलावा खेतों में जो रासायनिक उर्वरक डालते हैं उनसे निकलने वाले नाइट्रोजन ऑक्साइड और हवाई जहाज़ों से निकलने वाले गैसों का धुआं भी ओजोन की परत को नुकसान पहुंचाता है। इसके अलावा भी दादाजी ने बोला है कि जो हम लोग रसायन डालते हैं, मीन्स जो फर्टिलाइज़र के पेस्टिसाइड्स डालते हैं, उसमें से जो नाइट्रोजन ऑक्साइड निकलता है और हवाई जहाज़ में से जो धुआं निकलता है, ये भी ये गैस को, ओजोन लेयर को डैमेज करने का काम करते हैं। पल्लवी इन रसायनों के कण ऊपर उठकर सीधे ओजोन की परत में पहुंचते कि ये जो कण होते हैं छोटे-छोटे, ये ऊपर जाते हैं और ये इसको डिप्लेट करते हैं, मीन्स ओजोन लेयर को डिस्ट्रॉय करते हैं। और पराबैंगनी किरणें इन्हें तोड़कर क्लोरीन के परमाणु बनाती है और क्लोरीन के परमाणु ओजोन के दुश्मन होते हैं। यहाँ पे बोलते हैं कि जो ये से, ये सारे जो कण होते हैं वो ऊपर जाके क्लोरीन के एटॉम्स बनाने शुरू हो जाते हैं और एटॉम जो होते हैं क्लोरीन के वो ओजोन को छेद करने के लिए काफ़ी होते हैं। वे ओजोन को तोड़कर ऑक्सीजन में बद, ऑक्सीजन में बदल देते हैं। और ये जो ओजोन होते हैं वो क्या करते हैं पता है, ये जो ओजोन जो क्लोरीन बन गया उसे तोड़कर वापस ऑक्सीजन में कन्वर्ट कर देते हैं। लेकिन अगर ओजोन होगा ही नहीं तो ये होगा ही नहीं। क्लोरीन का एक परमाणु ओजोन वन लाख अणु को तोड़ सकता है। यहाँ पे ऐसा बोल रहा है कि जो अगर ओजोन का एक अगर अणु होगा, एक ही डॉट होगा, एक ही कण होगा, तो बहुत सारे क्लोरीन जैसे कि वन लाख अणु को तोड़ने में कामयाब होगा। इस तरह जो ओजोन होगी, ओजोन की परत कमज़ोर पड़ती जा रही है, तो ओजोन की लेयर बहुत इंपॉर्टेंट है और वो धीरे धीरे कमज़ोर पड़ती जा रही है। सबसे अधिक नुकसान सी एफ सी रसायनों से ही होता है। सो यहाँ पे दादाजी बोलते हैं कि सबसे ज़्यादा तो हमें नुकसान ये सी एफ सी गैसेस से ही है। तुम सोच रही होगी ये सी एफ सी रसायन आखिर है क्या और आते कहाँ से। सो वापस से दादाजी उसी का क्वेश्चन मानो उनसे सामने बैठे हो उस हिसाब से ही अपने सवालों का जवाब खुद ही देते जा रहे हैं और बोलते हैं ये सी एफ सी जो रसायन है वो क्या है, मैं तुम्हें और ज़्यादा समझाता हूँ। तो समझ लो, ये हम मनुष्य की देन है। हमने अपनी सुख सुविधा बढ़ाने के लिए You know इन्हें स्वयं ही बनाया है। ये रसायनों अपने फ्रीज और एयर कंडीशनर से चला रहे हैं। हम इन्हीं इलेक्ट्रॉनिक कल पुर्जों की सफ़ाई कर रहे हैं और हमारी स्प्रे करने वाली चीज़ों से भी ये रसायन होते हैं, जैसे हमें खुशबूदार दियों में है। यहाँ पे दादाजी अलग अलग जगह से क्लोरोफ्लोरोकार्बन निकलता है, उसकी इंट्रोडक्शन बोलते हुए बोलते हैं कि ये फ्रीज एयर कंडीशनर में से निकलता है और जो डीओ छाटते हैं उसमें से भी निकलता है। और दादाजी अपने पत्रों को लिखते लिखते अभी और आगे बढ़ते हैं। इन रसायनों का हम जितना कम उपयोग करेंगे, ओजोन का सुरक्षा कवच उतना ही मज़बूत बनेगा। और दादाजी उसे एडवाइस देते हुए बोलते हैं कि हमें बने उतना ही यूज़ करना चाहिए ये चीज़ों का। तुम सोचो कि एसी और फ्रीज कैसे चलेंगे? कि एसी और फ्रीज तो हमारी ज़रूरत है, उसके बिना तो चलेगा ही नहीं। उनके लिए वैज्ञानिक नए रसायनों की खोज कर रहे हैं। उसके लिए जो साइंटिस्ट है नई नई चीज़ें इनोवेट कर रहे हैं। पल्लवी, अब तो दुनिया के सभी देश ओजोन के सुरक्षा कवच को बचाने की कोशिश कर रहे हैं ताकि पृथ्वी पर जीवन संकट में ना पड़े। और पल्लवी को बोलते हैं कि अभी सारे देश के साइंटिस्ट मिलके काम कर रहे हैं ताकि हम लोग ये परत को बचा पाए। अच्छा, ओजोन दिवस तुमने स्कूल में कैसे मनाया, इस बारे में मुझे अपने अगले पत्र में ज़रूर लिखना, और प्रश्न तो तुम पूछोगी ही, है ना। और वैसे करके दादाजी बोलते हैं ओजोन दिवस तुम्हारे स्कूल में किस हिसाब से सेलिब्रेट किया वो उसके लिए मुझे ज़रूर पूछना, और सारे अगर कोई और क्वेश्चन हो तुम तो पूछोगी ही, मैं जानता ही हूँ। तुम्हारे प्यारे दादाजी देवेंद्र मेवाड़ी। और वैसे करके वो अपने पत्र का एंडिंग करते हैं। Thank you so much.
अभी तक आपने हमारी चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब आइकन को क्लिक करके सब्सक्राइब कर दीजिए। कमेंट में ज़रूर बताइए वीडियो आपको कैसी लगी और लाइक करना मत भूलिएगा। Thank you so much.